दोस्तों, वैसे तो मैं अपने चैनल पे अर्निंग प्रूफ, Payment Proof ये सब बहुत कम ही दिखाता हूँ, लेकिन पिछले कुछ दिनों से जब इस तरह की बातचीत चल रही है कि Blogging में पोटेंशियल है या नहीं, या फिर इसमें काम किया जा सकता है या फिर नहीं, तो इसे देखते हुए मुझे लगा कि चलो एक थोड़ा सा मोटिवेशनल वीडियो लेके आते हैं। तो आज का जो वीडियो है, अगर आप Blogging करते हैं तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, आपके लिए बहुत मोटिवेटिंग भी होगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैंने अपने एक स्टोरी को आपके साथ शेयर किया है जो बहुत ही रिसेंट का स्टोरी है। और इस वीडियो को देखने के बाद जब आप लास्ट तक देखेंगे तो आपको बिल्कुल आइडिया हो जाएगा कि Blogging में कितना पोटेंशियल है और क्या आप स्टेप ले सकते हैं ब्लॉग स्टार्ट करने का, क्या इतना रिस्क लेना आज के टाइम पे वर्थ it है। तो ये सब कुछ आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद पता लग जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे। हेलो दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं snplay और मेरा नाम है sachchidanand. दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं ना, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी मैं इसी तरह के वीडियोस लेके आता रहूंगा जिसमें आपको Blogging, डिजिटल मार्केटिंग, ऑनलाइन पैसे बनाने, इन सब चीज़ों से रिलेटेड बहुत सारा इंसाइट्स एंड बहुत सारे अलग-अलग टिप्स एंड ट्रिक्स मिलते रहेंगे। तो आज की जो कहानी है ना, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि वैसे तो दुनिया में बहुत सारे अलग-अलग तरह के लोग होते हैं, लेकिन दो तरह के लोग मेरे बहुत ही फेवरेट हैं। पहले वो लोग जो अगर Blogging के हिसाब से समझा जाए तो एक लोग ऐसे होते हैं ना जो बहुत सारा नॉलेज रखते हैं, लेकिन थियोरेटिकल, सब कुछ जानेंगे, सब कुछ देखेंगे, हर तरह का इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे, उनको सब पता होता है कि किस तरीके से Blogging काम करती है, कैसे पैसे बनते हैं, कैसे सब कुछ काम करता है, लेकिन वो स्टेप नहीं लेते हैं, वो रिस्क नहीं लेते हैं। और फिर जब वो प्रोसेस खत्म हो जाता है, एक तरीके से वो पोटेंशियल जब खत्म हो जाता है, देन वो कहते हैं कि अरे काश स्टार्ट कर दिया होता तो आज मतलब अच्छी स्थिति रहती। दूसरे तरह के लोग वो होते हैं ना जो जिनको थोड़ा बहुत भी हिंट मिल जाए ना, थोड़ा बहुत भी इंफॉर्मेशन मिल जाए तो अपना काम स्टार्ट कर देते हैं, एंड then उसके बाद अलग-अलग स्टेप लेते हुए उनको रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाता है। तो आपको समझना है कि किस तरह के कैटेगरी में फिल करना है अपने आप को, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों के मुंह से सुना है, अगर आप आज सुनोगे ना बहुत सारे लोगों के मुंह से कि हाँ आज से पाँच छह साल पहले ब्लॉग चलाना बहुत आसान था, कुछ भी लिख दो, कॉपी पेस्ट कर दो, कीवर्ड स्टफ कर दो, आराम से रैंक करता था। तब लोग इवेंट ब्लॉग बहुत अच्छे से करते थे, तो लोग सोचते हैं कि काश तब स्टार्ट किया होता। अगर रिसेंट कुछ दिनों की बात करें ना, दो तीन सालों की, तो इसमें मैंने अपने चैनल पे बहुत बताया था कि Facebook से कितना ट्रैफिक लिया जा सकता है, वायरल Blogging करके कितना अच्छा कमाया जा सकता है। उसमें भी जो लोगों ने मिस किया वो कहते हैं कि काश स्टार्ट किया होता। फिर पिछले एक साल पहले जो एक वेब स्टोरी का पूरा ऐसे भूचाल सा आया था, उसमें भी लोगों ने कहा कि अरे वेब स्टोरी पे कैसे काम करना है, बहुत सारे लोगों ने किया भी, यूएस में टारगेट करके किया तो अच्छा पैसा बनाया, वहां भी अब खत्म अगर हो गया है तो लोग कहते हैं कि काश स्टार्ट कर दिया होता। तो कुछ इसी तरह का एक और पोटेंशियल आज के टाइम पे दिख रहा है गूगल डिस्कवर का, जिसमें बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग यूट्यूब पे आके बता भी रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे बचे हुए हैं जिनको स्टेप लेना बाकी है। तो बाद में अभी इस वीडियो के सेकेंड पार्ट में मैं गूगल डिस्कवर के बारे में आपको बहुत सारा इंसाइट्स, बहुत सारा इंफॉर्मेशन और वो स्टेप लेने के लिए जो किक है वो मैं दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको वो बता दूं जिसके लिए आप इस वीडियो पे लैंड हुए हैं, जो थंबनेल, जो टाइटल दिख रहा है ना कि दो महीने में बीस हजार डॉलर कैसे हुआ, क्या कहानी है, तो उसको मैं समझाऊंगा सीधे अपने Laptop के स्क्रीन पे चल के, क्योंकि वहां पे मैं चाहूंगा कि आपको थोड़ा बहुत Payment Proof भी शेयर करूं जिससे आपको इस वीडियो पे या फिर मेरे इस वॉइस पे ज्यादा से ज्यादा ट्रस्ट हो सके। तो चलिए सीधे कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और उस बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो मैं अभी अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे हूँ और यहाँ पे सामने खुला हुआ है Facebook का पे आउट सेक्शन। मैं यह जो वीडियो बना रहा हूँ ना अभी स्क्रीन रिकॉर्ड करके, उसके पीछे की थोड़ी सी कहानी साझा कर देता हूँ। Facebook पे हम लोग ना इंस्टेंट आर्टिकल के ऊपर काम करते थे, जो कि अभी के टाइम पे बंद हो गया है। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया था, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। देखिए बंद हुआ Facebook इंस्टेंट आर्टिकल। तो ये आठ महीने पहले अनाउंस हुआ था Facebook के तरफ से कि इंस्टेंट आर्टिकल को बंद किया जा रहा है और मार्च या अप्रैल के लास्ट में इसको बंद किया जाना था, उस टाइम पे ही डिसाइड हुआ था। लेकिन जैसे ही जनवरी आया ना, जनवरी 2023, Facebook ने अचानक से अपने आर्टिकल्स पे रीच देना स्टार्ट कर दिया। कुछ ट्रिक और कुछ ट्वीकिंग करने के बाद Facebook के आर्टिकल्स पे खूब सारा रीच मिल रहा था। तो एक तरीके से आप समझ लिए कि यह एक अपॉर्चुनिटी थी हम लोगों के लिए जिनके पास Facebook इंस्टेंट आर्टिकल था। उन लोगों ने खूब दबा के यहाँ से काम किया और खूब अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया। तो मैं आपको उसी का एक Payment Proof अभी दिखाऊंगा जिसके थ्रू आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ किस तरीके का अगर आप कोई एक पोटेंशियल, कोई एक अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करते हैं तो किस तरीके की रेवेन्यू आप जनरेट कर सकते हैं। तो जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं पैंतीस डॉलर अमाउंट जो है फंसा हुआ ही है, क्योंकि हर जगह वो रहता है ऑलमोस्ट मिनिमम हंड्रेड डॉलर अगर हो तभी वो देते हैं। तो यहाँ से मैं आपको ट्रांजेक्शन पे क्लिक करता हूँ और ट्रांजेक्शन में फिर पे आउट्स पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि डेट है, जैसे ये गूगल एडसेंस का होता है उसी तरीके से इक्कीस अप्रैल, इक्कीस मार्च, इक्कीस फरवरी इस तरीके से निकलता है। तो मैं इस तीन डेट का आपको दिखा रहा हूँ पे आउट, सब कुछ लाइव चल रहा है, रिफ्रेश नहीं हुआ हो रहा है। तो देखिए इक्कीस फरवरी को हमारा दो हज़ार डॉलर का पेमेंट आया था, मतलब रिलीज हुआ था। फिर इक्कीस मार्च को यह दस हज़ार डॉलर के आसपास का पेमेंट रिलीज हुआ था और फिर इक्कीस अप्रैल के पास ये सात हज़ार डॉलर का हुआ था। तो अगर इन दोनों को आप जोड़ दे तो ऑलमोस्ट अट्ठारह हज़ार डॉलर का पेमेंट तो सिर्फ Facebook से आया है। बाकी का जो आपने थंबनेल में देखा है दो हज़ार डॉलर, वो एक एम जी I D करके पे, पेमेंट गेटवे नेटवर्क है, वहाँ से एक हज़ार डॉलर, और गूगल एडसेंस के तरफ से भी हमें हज़ार डॉलर प्लस का ही पेमेंट आया था इन तीन महीनों का। तीन महीने या फिर कहें तो दो महीने ही हमारा मेन था जो फरवरी और मार्च था, जिसका पेमेंट हमें मार्च और अप्रैल में आया था। तो आपको दिख रहा होगा कि किस तरीके से अगर आप कोई एक पोटेंशियल को ग्रैब करते हैं, कोई एक अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करते हैं तो किस तरीके से आप अच्छी कमाई कर सकते हैं। और विश्वास कीजिए आज के टाइम पे भी Blogging में इतना ही पोटेंशियल है, चाहे तरीका बदलता है हर बार, कभी वो तरीका वेब स्टोरी का होता है, कभी वो तरीका Facebook इंस्टेंट आर्टिकल का होता है, कभी वो तरीका सिंपल गूगल में रैंक कराने वाला तरीका होता है और आज वह तरीका गूगल डिस्कवर है।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि किस तरीके से एक बहुत ही छोटे टाइम के भीतर जो अगर हमें कुछ पोटेंशियल मिला था, कुछ अपॉर्चुनिटी मिली थी, तो हमने किस तरीके से उसे ग्रैब किया। दो महीने में बीस हज़ार डॉलर बहुत लोगों के लिए बहुत ज़्यादा होता है, हमारे लिए तो बहुत ज़्यादा था, लेकिन हाँ, हमने डेडिकेशन के साथ बहुत आराम से उस प्रोसेस को ट्रस्ट करके काम किया, तो रिजल्ट जो है सही भी हुआ और वो जो सपना है वो साकार भी हुआ। अब ऐसे में बात आती है कि आज के टाइम पे गूगल डिस्कवर एक ऐसी चीज़ है ना जो आपके इस तरह के ड्रीम जो है ना उस चीज़ को फुलफिल कर सकता है। अगर आपको विश्वास नहीं होता है तो आप जाके सतीश भाई के चैनल पे देखिए, आप जाके और दूसरे चैनल्स पे देखिए जहाँ पे लोग आके बताते हैं कि किस तरीके से डिस्कवर ने उनकी पूरी लाइफ बदल दी है। तो अगर आप भी डिस्कवर पे काम करना चाहते हैं ना तो आपको स्टेप लेना होगा। और डिस्कवर जो है ना एक तरह की वायरल Blogging है। मैंने बहुत सारा वीडियो अपने चैनल पे Facebook से रिलेटेड किया था कि हाँ Facebook से कैसे ट्रैफिक लेना है, तो वो भी एक वायरल Blogging था। तो अगर आपको डिस्कवर पे काम करना है तो उससे पहले मैं एक और चीज रिकमेंड करूंगा आपको कि आप मेरा रिसेंट वीडियो जाके देखिए, उसमें मैंने पूरा अंतर समझाया है कि एक जनरल ब्लॉग किस तरीके का होता है, एक टूल ब्लॉग किस तरीके का होता है और एक वायरल ब्लॉग किस तरीके का होता है। हर ब्लॉग में आज के टाइम पे पैसा है, आप किसी भी तरह का ब्लॉग स्टार्ट करके पैसा कमा सकते हैं। और मैंने Payment Proof जो दिखाया उससे आपको आइडिया लग गया होगा कि हाँ पोटेंशियल तो है। तो आपको क्या करना है, क्या आपको डिस्कवर पे काम करना चाहिए भी या नहीं, क्या उसके लिए जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आप फुलफिल करते हैं या भी नहीं, ये सब जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। और ये आपको यूजुअली यूट्यूब पे कोई नहीं बताता है। सब लोग कहते हैं कि टूल Website स्टार्ट कर लो, डिस्कवर कर लो, रैंकिंग करना स्टार्ट कर दो, लेकिन वो जो पूरा फर्क है ना आपको कहीं पता नहीं चलेगा। उसके लिए मैंने एक बहुत ही डेडिकेटेड वीडियो पूरा एकदम एक्सप्लेन करके बनाया हुआ है, रिसेंटली ही अपलोड किया अपने चैनल पे, तो आई बटन में आप चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दे दिया है, तो आप जाके वो देखिए, वहां से आपको बहुत सारा इंसाइट मिलेगा कि हर तरह के ब्लॉग में काम करने की अलग माइंडसेट होती है, हर तरह के ब्लॉग पे काम करने का एक अलग तरीका होता है। इसके साथ ही मैं सोच रहा हूं ना कि गूगल डिस्कवर पे जब इतनी बात हो रही है, हजारों डॉलर कमाने का पोटेंशियल है उसमें हर मंथ, तो मैं दो चीजें सोच रहा हूँ। पहला तो एक यूट्यूब पे पूरा फुल वीडियो लेके आऊं जिसमें मैं पूरा ए टू जेड आप लोगों को बताऊं कि हाँ किस तरीके से डिस्कवर पे काम करने का अप्रोच होना चाहिए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं उस चीज़ को लेके तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए कि हाँ मुझे वीडियो लेके आना चाहिए या फिर नहीं। और इसके साथ ही मैं उस वीडियो में एक और चीज़ प्लान कर रहा हूँ कि जो लोग इंटरेस्टेड रहेंगे और बहुत दिल से इंटरेस्टेड रहेंगे उनको एक फ्री मेंटरशिप दिया जाए दो तीन महीनों का, उसमें 25-30 लोगों को शामिल किया जाए और उनको एक पूरा hand to hand holding support करे और मतलब एकदम लाइव इंटरेक्शन करके हम लोग एक प्राइवेट मीटिंग का एक पूरा ऐसा ग्रुप बनाए जिसमें उस 25-30 लोगों के साथ एक एक्सपेरिमेंट किया जाए, उनके साथ डिस्कवर पे दो तीन महीने काम किया जाए। मतलब काम आपका होगा, मेरा सपोर्ट, इसके बदले मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, बस उन 25-30 डेडिकेटेड लोगों के साथ मेरा काम करने का मन है। तो अगर आप उस चीज़ में भी इंटरेस्ट रखते हैं और मुझे कुछ ऐसा लेके आना चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। एंड I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको आइडिया लग गया होगा कि Blogging अभी भी जिंदा है, Blogging में आगे भी बहुत सारा पोटेंशियल बाकी है और आज भी आप Blogging स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो से थोड़ी बहुत तो मोटिवेशन आपको जरूर मिली होगी। इसी तरह के वीडियो, इसी तरह का मोटिवेशन और भी आगे बहुत कुछ आने वाला है चैनल पे।
आप इस चैनल को छोड़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।